नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन दबाइए और नए वीडियो की अपडेट के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें।
नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel hit short film में। आज के इस पार्ट में आ, मैं आपको आ, बताने जा रहा हूँ सीपीयू, जो लैपटॉप का जो सीपीयू, ये जो फ़ैन होता है, इस फ़ैन के बारे में, ठीक है। तो देखिए, जब हम ये जो आप देख रहे हो, ये जो फ़ैन जो होता है, जब हम खोलते हैं और अगर ऐसे सिचुएशन में हो, अगर आपके साथ ऐसा हो कि ये जो आप इसके जो कनेक्शंस है, ये जो कनेक्शंस है, ये ये अगर वायर टूट जाए, ठीक है, तो हमें वापस से वायर लगाने के लिए इसको आप, इसे आपको आ, मतलब यहाँ पे चार पॉइंट्स यहाँ पे दिखाए गए हैं, आपको देखना पड़ेगा फिर इसमें से वो चार पॉइंट कौन से है, क्या है, ठीक है। तो इसके लिए आ, बहुत ही सिंपल तरीका है। अगर यहाँ से आपका अगर वायर टूट जाए तो इसे कैसे वापस से लगाना है, आज मैं इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, अगर आप लैपटॉप रिपेयरिंग करते हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक आप देखें, ताकि आपको समझ में आए कि अगर ये वायर्स अगर कट हो जाती है तो वापस से कैसे इसे प्रॉपरली लगाए, क्योंकि यहाँ पे अगर नेगेटिव पॉजिटिव अगर आप उल्टा वायर लगाते हो तो फ़ैन आपका जो है वो बर्न हो जाता है, यहाँ से धुआँ निकलता है और वो ख़राब हो जाता है, ठीक है, आपको नया फ़ैन लगाना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको सही तरीके से उसका वायर लगाना है तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि वो ये जो वायर है ये कौन से पिन पे आपका ये यहाँ पे जो मोटर लगाया हुआ, इस मोटर पे यहाँ पे सही से कनेक्शन लगाते हैं, ठीक है। तो चलो फिर देखते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने आ, ये मल्टीमीटर भी लगाया हुआ है, ठीक है। तो पहले तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी कंटिन्यूटी देखिए, यहाँ पे इसका कंटिन्यूटी आ रहा है, बजर आ रहा है, ठीक है। तो अभी फ़ैन पे इसे हम आ, कैसे चेक करेंगे, ठीक है, ये आपको देखना ज़रूरी है। सबसे पहले तो ये तीन वायर से एक रेड, एक ब्लैक और येलो, ठीक है। अब जो रेड होती है वो फाइव वोल्ट यहाँ से निकलता है, यहाँ से फाइव वोल्ट निकलता है। जो ब्लैक वायर है वो है नेगेटिव, और ये जो येलो वायर है ये फ़ैन कंट्रोल आरपीएम, जिसे हम आरपीएम कंट्रोल सिग्नल वायर होती है, ये येलो जो वायर है वो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो आपको देखना पड़ेगा कि नेगेटिव वाली वायर कौन सी है। तो नेगेटिव वायर जो वायर है तो वहाँ पे हमें सेम ऐसे बज़र आपको देखने को मिलेगा, सुनने को मिलेगा, ठीक है। पहले रेड पे लगाया मैंने, नहीं आ रहा है। ब्लैक पे लगाया, आ गया। येलो पे लगाया, नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तो हमने पहले तो नेगेटिव वायर का जो है वो डिटेक्शन कर लिया है। अभी हमें क्या करना है कि ये वाला पॉइंट कौन सा है, ये वाला पॉइंट कैसा है, हमें वो एक बार चेक करना है। तो देखिए अभी यहाँ पे मैं लगाता हूँ, ठीक है। देखिए ये नेगेटिव है यहाँ पे, ठीक है, जो नेगेटिव जो है वो यहाँ से यहाँ तक गया है, ठीक है। अभी मुझे क्या करना होगा, अभी मुझे कंटिन्यू टेस्ट करना है। तो मैंने क्या किया है, अभी जो ब्लैक प्रोब है वो मैंने लगाया है रेड वायर पे, और यहाँ पे जो ये कैपेसिटर, एक ही कैपेसिटर यहाँ पे आपको दिखेगा, देखिए। तो देखिए अब होता क्या है कि जो एक कैपेसिटर होता है, इसी कैपेसिटर पे हमारा पावर आता है, ठीक है। तो ये फिक्स हो गया कि ये जो अगर यहाँ से यहाँ तक मुझे करंट कंटिन्यूटी मिल रही है तो यहाँ पे हमारा पॉजिटिव सप्लाई के लिए कनेक्शन हो, होगा, ठीक है। और जब मैं यहाँ पे येलो वायर पे लगाता हूँ तो देखिए मुझे अभी कोई यहाँ पे कनेक्टिविटी नहीं मिल रही है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो येलो वायर जो है वो हमें जो थर्ड पिन है वहाँ पे हमें लगाना होगा, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल है ये डिटेक्ट करना। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो कनेक्शन है यहाँ पे एक एरो दिया हुआ है, तो जहाँ पर भी एरो होता है वो पॉजिटिव का यहाँ पे सप्लाई होगा, यहाँ से आपको फाइव वोल्ट यहाँ पे मिलेगा। और ये दोनों पिनों में से कोई एक पिन पे आपको ग्राउंड कनेक्टिविटी मिलेगी। ग्राउंड अगर आपका बजर होता है तो वो आपका ग्राउंड रहेगा, और जो लास्ट पिन रहेगा थर्ड पिन वो आपका आरपीएम सिग्नल पिन रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको आ, जो अगर ये वायर टूट जाए, यहाँ से टूट जाए या फिर यहाँ से टूट जाए, ये आपको आ, ऐसे आपको आ, इसका डिटेक्शन करना है। बहुत ही सिंपल है।
मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और देखते रहिए hit short films. Thank you.